हुआ स्टुडेंट आज हम बात करेंगे स्ट करते हैं तो आपको पता है वह बड़ी उस एसिलिदेशन का पोज करती है माइंस उसकी जो पोजी डायरेक्शन हमें मारे एक फोर्स लगता है और उसको हम वहलते हैं इन्व्प्ट इन्री पोषग मैं तो हमें बात करें जो पूट मोसन ले सकते हैं तो अब होता क्या है जब भी आप किसी भी बॉड़ी को एसिलेरेट करोगे तो उसमें हमारे इंदेशिया फोर्स डबल अप होंगे और अगर इन इंदेशिया फोर्स का मेंगनिट्यूट अगर आपका स्मॉल है तो उस केस में हम उनको नेंगलेक्ट करके चलते हैं एज कंपेर टू एपलाइड फोर्स तो उस केस में आप इंदेशिया फोर्स को नेंगलेक्ट कर सकते हो लेकिन जहां पर भी हमारे इंदेशिया फोर्स के मेंगनिट्यूट ज्यादा होगा उस केस में आपको कंसीडर करके चलना पड़ेगा तो इस्टेटिक इन्रेसिया फोर्स इंदेशिया फोर होता है और दाइडमिक फोर्स अनलीशिस होता है जहां पर आप है जो मास्स के थ्रू हमारा जो इन्रेशिया हो रहा है अगर आप को कंसीडर करके अनलिस्स करें आज मैं आपको बताओंगा कि अगर हमारा फॉरबार मेंकेन तो उस में आप उनके डिफरेंट मेंके डिफरेंट जो आपके लिंक हैं जो आपके डिफरेंट एलिमेंट हैं उन पर हमारा force किस तरीके से develop होता है और उनका analysis आप कैसे करें तो उससे पहले मैं कुछ चीज़े बताता हूँ जो आपके जरूरत है उनमें से आपका यह है हमारा constraint constant and applied force constant force आपका वो force होता है जो किसी body पर internally develop होता है by the application of external force आप क्या करते हो किसी body पर एक external force apply करते हो तभी हमारा moment होगा अब external force के वज़े से उस body के other member पर कौन-कौन से forces develop हो रहे है that is known as constant force तो आप कह सकते हो जो हमारा constant force होता है वो active और reactive force होते है किसी active element पर active and reactive forces on the element जबकि applied force आपका external force होता है जो कि आप किसी भी body पर apply करते हो मैं एक एक्जाम्पल के तुरू आपको यह आपकी slider crank mechanism है और slider crank mechanism में यह हमारा piston है अब जो हमारा force आएगा वो system पर आएगा suppose that यह force आ रहा है आपका तो that is known as external force जो आप किसी भी body पर apply करते हो अब इस force की वज़े से इस पर कितने कौन-कौन से forces आएंगे इस पर हमारा क्या develop होगा that is known as active or reactive forces जो की external force की वज़े से other member पर जो आपके active or reactive forces develop हो रहा है that is known as constant force इसके अलावा यह सभी को पता है हमारा static equilibrium की जो हमारी condition होती है और आपकी vector sum of all forces acting on the body is equal to zero and vector sum of all the moment about any point is equal to zero that is the condition of equilibrium तो summation of all the forces equal to zero and summation of torque equal to zero so that is the condition of the static equilibrium अब अब बहुत सारे आपके ऐसे machine elements होते हैं मैं एक example लेके बात करता हूं कि बहुत सारे आपके जो इन इन एलिमेंट है उनमें मैं फोर बार mechanism ले ले लेता हूं यहां पर और इस पर आपका कोई भी फोर्स लग रहा है एक फोर्स सपोर्स देट है ठीक है तो अगर बात करें यहां पर तो यह एक फोर्स तो हमारा इस िए पिसके लिए भीड़ींड हिए फोर्स लग रहा है वह आपका च और देव लिंकर लगरा जो कि एक स्टनली आप प्लाई कर रहे हो इसके तूर अपके आपके और और भी फोर्स हो सकते हैं और वह कौन-कॉन Unless ईशनल फोर्स एप लिए एक इस पर अप्स और दूसरा हमारा एक BC link भी हमारा force एक जट करीग, इस पर आपका CD link पर, तो अगर हम CD link की बात करें तो इस पर हमारे 3 forces आएंगे, एक BC link के थुरू आएगा और एक आपका AD link के थुरू, और एक हमारा force एप लग रहा है, तो यहाँ पर आपके 3 forces लगेंगे, तो आप यह कह सक जो हमारा cd member है वो three force member है इसके इसके अलावा अगर हम bc की बात करें जो link हमारी bc है इस पर हमारे दो forces आएंगे एक तो आपका a b की वज़े से आएगा दूसरा हमारा c और d की वज़े से आएगा तो आप कह सकते हो जो bc link है वह हमारी टू यहां पर अगर हम एबी की बात करें तो एक और डी के ठूँ फोर्स लगेगा एक और बीस सी के फिर द्वक्ष लगेगा और इसके लाव iba एस पर हमारा टॉर्ख डवल अब होगा तो हम बात करेंगे कि तीनों कंदिशन में कि अगर हमारी कंधिशन है टू फोर्स मुंबर है एंड़ फोर्स एंट ओस समय उनकी एकिलीम कंडिशन क्या होगी तो मैं वन भाई वन डिसकस करता हूं कि आपका टर को तो थो पोर्ष मेंबर के की मेहम लिए आपको पता है कोही बहुत हे मेंबर है यह आपका एकलिबिरियम में कब होगा यह हमारा मेंबर A और B है आपको इस मेंबर को अगर हमें इकलिबिरियम में रखना है तो हमें क्या करना पड़ेगा तू फोर्स लगाने पड़ेंगे और वह दो फोर्स कैसे होने चाहिए आपके सेम लाइन पर होने चाहिए तो फोर्स होने चाहिए और वह दोनों फोर्स अपके एकल एकल पैंड उर्थ होना चाहिए यह तो आपके दोनों कॉन से ने गोंगे या तो आपके दोनों Weil लाइन cumulative होने चाहिए और equal and opposite होने चाहिए मैं condition लिख देता हूं act on the same line have equal magnitude act on the same line have equal magnitude and act in opposite direction आप कह सकते हो यह link हमारी equilibrium में होगी तो अगर हम बात करें तो यहां पर f1 equal to कितना होगा हमारा f2 होगा सेम लाइन पर होगा लेकिन अपोजी डारेक्शन यहां पर f1- equal to f2 ले सकते हो तो यह तो थी हमारी two force के equilibrium condition पोजीशन अगर हमारा three force मेंबर है अगर हमारा three force मेंबर के केस में जो हमारी equilibrium position होती है वो होती है कि जो हमारे तीनों forces है सब्सक्राइब कोई आपका body है और इस पर हमारे three force लग रहे हैं तो जो आपके तीनों force है वो हमारा एक ही line पर आकर एक ही point पर आकरके intersect होने चाहिए तो जो हमारे three force की first necessary condition होती है कि तीनों force आपके एक ही point पर आकरके intersect होने चाहिए तो आप कह सकते हो यह body हमारी equilibrium में है दूसरी जो condition है वो है इनका जो vector sum है वो equal to आपका zero होना चाहिए तो मैं यहाँ पर आपका condition लेख फर्स्ट कंडिशन है जे लाइन आप एक्सन आप दा फोर्सेस इंटर्सेक्ट एटे पॉइंट इसको आप बोलते हो point of concurrency भी हम इसको बोलते हैं इसके लावा जो हमारी second condition है जे जीरो जो रिजल्टेंट होना चाहिए वो आपका जीरो होना चाहिए या इसको हम बोलते हैं तो वेक्टर समझ होगा हमारा तीनों फोर्सेस का वह एक्वल टू जीरो होगा अब यहाँ पर कंडिशन यह होती है कि सब्सक्राइब यहाँ पर एक फोर्स आपका मेंगनिटीव डारेक्शन दोनों में नोन होता है तो बाकि जो दो फोर्सेस हैं आप उनका डारेक्शन और मेंगनिटीव फाइंड आउट कर सकते हो इस मैथड से तो मैं आपको दोबारा अगेन रिपीट करता हूं यह आपका कोई भी एलिमेंट है इस पर हमारे थ्री फोर्स लगना है एफ वण एफ टू एफ थ्री और अगर आप इसका हमारा डारेक्शन और मेंगनिटीव दोनों में नोन हैं डारेक्शन एंड मेंगनिटीव तो और बांकी का आपको इनका दोनों का मेंगनिटीव फाइंड आउट करना है तो सबसे पहले हम उस फोर्स को ड्रॉ करेंगे जिसका डायरेक्शन और मेंगनिटीव दोनों नोन है तो यह आपका एफ कौन होगा इसके बाद आप एफ टू ड्रॉ कर सकते हो यह आएगा और इसके बाद आप एफ ट्री ड्रॉ कर सकते हों किस तरीके से आएगा इस तरीके से यह डायरेक्शन मेंगनिटीट में दोनों नोन था तो हम क्या करेंगे पहले यह लाइन ड्रॉ करेंगे इसके इस फोर्स के पहला लेक लाइन ड्रॉ करेंगे नोन मेंगनिटीट का इसके अलावा इनका दोनों का डायरेक्शन नोन है तो हम क्या करेंगे इस प फोर्स हमारा यह है तो हम इस पॉइंट से इस फोर्स को डॉ करेंगे यह दोनों जो हमारे फोर्से से एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट होंगे तो इस मेतर से आप इन दोनों का F2 F3 और F2 का मेंगनिटूद फाइंड आउट कर सकते हो इसका जो निस्तरी कंडिशन है कि यह आपका क्लोज लूप बनना चाहिए और इनका वेक्टर सम एक पॉल टू आपका जीरो होना चाहिए जो हमारी थर्ड कंडिशन है कि मेंबर वेद तू फोर्सेस एंड टॉर्क यह कोई भी हमारा मेंबर है और इस पर हमारा टॉर्क डेवलफ हो रहा है तो अब अब इसको इक्लिविडियम में कब कर सकते हो आप इसको इक्लिविडियम में तभी करोगी जब आप क्या करो इस टॉर्क के equal and opposite direction में couple produce कर दो तो ये आपका balance हो जाएगा तो अब हमें couple produce करने के लिए क्या करना पड़ेगा दो forces लगाने पड़ेंगे और वो दोनों forces कैसे होने चाहिए एक दूसरे के parallel force होने चाहिए तभी ये equilibrium में होगा तो हम क्या करेंगे दो forces लगाएंगे दोनों force आपके parallel होंगे और opposite direction में होंगे तो यह आपका f1 force है यह आपका f2 force है और हमने दो force लगाए हुए हैं दोनों कैसे हैं हमारे parallel force हैं एच distance पर चुंकि perpendicular distance इनकी क्या हमारी है है तो अब यह दोनों f1 और f2 force क्या प्रोडूस करेंगे आपके couple प्रोडूस करेंगे यह हमारे टॉर्क प्रोडूस कर रहे से सो यहां पर टी एक्वल टू कितना होना चाहिए सी होना चाहिए और condition क्या है इनकी आपके जो two forces हैं वह दोनों आपके एक्वल मैंगनिट्यूट क्योंने चाहिए two force एक्वल इन मैंगनिट्यूट पैर्लेल इन डायरेक्शन इन अपोजेट इन सेंस अब यह जो दोनों forces हैं हमने लगाए हुए two forces एक्वल मैंगनिट्यूट पैर्लेल इन डायरेक्शन अपोजेट इन सेंस सो यह दोनों force मिलकर क्या प्रोड्यूस करेंगे बोथ force बोथ force फॉर्म ए कपल विच एज इक्वल एंड अपोजेट तू टॉर्क तो बोथ force आपके दोनों force मिल करके एक कपल प्रोड्यूस करेंगे जो की होगा हमारा टॉर्क के एक्वल तो यह तो हमारी एकिलिवियम कंडिशन थी तीनों की केसिस में 2-4 मेंबर 3-4 मेंबर एंड 2-4 मेंबर एंड टॉर्क आगे के हम लेक्चर में डिस्कस करेंगे कि इसी मेथट को एड़ोप्ट करते हुए स्लाइडर क्रेंक मैकेनिजम और फोरबार मैकेनिजम का फोर्स अनालिसिस कैसे करें तेंक यू वेरी मैच